Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 2 अक्टूबर और 2 अक्टूबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। गांधी फिल्म महोत्सव, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो अभी हाल ही में गांधी फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जाएगा मुंबई, महाराष्ट्र में, और इसका आयोजन आज से ही यानी कि 2 अक्टूबर से लेकर के 6 अक्टूबर तक किया जाएगा। कहाँ पर? मुंबई में। मुंबई जो कि महाराष्ट्र की कैपिटल है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? देवेंद्र कुमार फडणवीस। राज्यपाल कौन है? अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं भगत सिंह कोश्यारी है महाराष्ट्र के नए राज्यपाल। और एक चीज़, महाराष्ट्र में एक नेशनल पार्क है, नाम क्या है? संजय गांधी नेशनल पार्क। यह नाम इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि कुछ समय पहले ही बॉलीवुड अभिनेत्री रवीना टंडन को संजय गांधी नेशनल पार्क का एम्बेसडर बनाया गया था, इसलिए आप ये याद रखिएगा। और महाराष्ट्र के दो फेमस लोक नृत्य हैं, तमाशा और लावनी, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए यह भी याद रखिएगा। और महाराष्ट्र एक रैंकिंग में पहले स्थान पर रहा, करंट से रिलेटेड है, मैंने आप लोगों को कई बार बताया है। अभी हाल ही में A M F F R index जारी किया गया था और A M F F R index में महाराष्ट्र राज्य था पहले स्थान पर। अब यह A M F F R यह है क्या? इसका फुल फॉर्म होता है agriculture marketing and farmer friendly reforms index, और इसी इंडेक्स में महाराष्ट्र रहा था पहले स्थान पर। तो ये आप रिलेट करके याद रखिएगा। और एक चीज़ मैं बता दूं, यहाँ पर गांधी जी का नाम लिखा हुआ है, तो आप सभी जानते हैं आज ही के दिन यानी कि 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को इनका जन्म हुआ था और आज महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती है। और आज ही के दिन 5 साल पहले यानी कि 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की गई थी, जिसके 5 वर्ष पूरे हो चुके हैं। और महात्मा गांधी जी की एक बहुत फेमस किताब है जो कि एग्जाम का पार्ट बनती है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ। यह बुक है जो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सहित कितने देशों ने ऑनलाइन फेक न्यूज़ के प्रसार को रोकने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो भारत सहित कुल 20 देशों ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और यदि हम इसे करंट से रिलेट करें तो कुछ समय पहले ही सिंगापुर ने फेक न्यूज़ के प्रसार को रोकने के लिए एक विधेयक भी पारित किया था। किसने पारित किया था? सिंगापुर ने। तो सिंगापुर के बारे में जान लेते हैं। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? Singapore city. यहाँ की करेंसी क्या है? Singapore dollar. और भारत और सिंगापुर के बीच में दो एक्सरसाइज होती है, उन दो एक्सरसाइज के नाम क्या है? एक है सिम्बेक्स, जो कि भारत और सिंगापुर के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज है, और एक है bold Kurukshetra. Bold Kurukshetra most important है क्योंकि अभी हाल ही में संपन्न हुआ है। बोल्ड कुरुक्षेत्र भारत और सिंगापुर के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि अभी हाल ही में झांसी में समाप्त हुआ है, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स में टॉप स्थान किस राज्य को मिला? राज्य की बात की जा रही है और टॉप स्थान मिला केरल को। और केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ रहा पहले स्थान पर और राज्यों में केरल रहा पहले स्थान पर। केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। और तिरुवनंतपुरम में ही कुछ समय पहले ही भारत का पहला स्पेस टेक पार्क खोला गया है, ये आप याद रखिएगा। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान का नाम आप ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं। और केरल में क्या है? केरल में है साइलेंट वैली और पेरियार नेशनल पार्क, यह भी केरल में ही स्थित है। और यदि हम इसे करंट से रिलेट करें तो इसी वर्ष केरल के दो प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है। एक है मरियूर गुड़ और दूसरा है तिरूर सुपारी। इन दोनों को ही जीआई टैग दिया गया है जो कि केरल का प्रोडक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के जेवेलियन थ्रो के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह बन गई है पहली भारतीय महिला और इनका नाम क्या है? अनु रानी। अच्छा, यह प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई थी? तो यह प्रतियोगिता आयोजित की गई थी दोहा में। दोहा यह किसकी कैपिटल है? कतर की। और यहाँ की करेंसी क्या है? कतरी रियाल। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ द्वारा किस स्वदेशी मिसाइल के थलीय संस्करण का सफल परीक्षण किया गया है? और इस मिसाइल का नाम है ब्रह्मोस। और इसका परीक्षण कहाँ से किया गया? तो ब्रह्मोस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया ओडिशा के चांदीपुर से। और किसके द्वारा किया गया? डीआरडीओ के द्वारा। तो डीआरडीओ के बारे में जान लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation. इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो डीआरडीओ का मुख्यालय स्थित है नई दिल्ली में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके चीफ का नाम। तो डीआरडीओ के प्रेजेंट टाइम के चीफ है जी सतीश रेड्डी। और जी सतीश रेड्डी को कुछ समय पहले ही मिसाइल सिस्टम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए इनका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बैंक ऑस्ट्रेलिया की विक्टोरिया में ऑफिस खोलने वाला पहला भारतीय बैंक बना है? और यह पहला भारतीय बैंक बन गया है SBI, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। इसका मुख्यालय स्थित है मुंबई में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अध्यक्ष का नाम, तो SBI के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष है रजनीश कुमार। और SBI योनो, आप लोगों ने सुना होगा, योनो SBI की एम्बेसडर कौन बनाई गई थी? तो योनो SBI की एम्बेसडर बनाई गई थी स्वप्ना बर्मन। आप लोगों ने इनका नाम ज़रूर सुना होगा क्योंकि पिछले ही साल 2018 में जब एशियन गेम्स आयोजित किए गए थे तो एशियन गेम्स में स्वप्ना बर्मन ने हेप्टाथलन में गोल्ड मेडल जीता था और हेप्टाथलन में गोल्ड मेडल जीतने वाली यह पहली भारतीय महिला बनी थी और उसके बाद से ही इन्हें योनो SBI का एम्बेसडर बनाया गया था। तो ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, इसका प्रधान महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो पीआईबी के प्रधान महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं के एस धतवालिया। और बात यहाँ पर पीआईबी की की जा रही है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? पीआईबी की स्थापना की गई थी 1919 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और महानिदेशक कौन बन गए हैं? K S Dhatwalia. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस यह कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 1 अक्टूबर को, यानी कि कल ही मनाया गया। और सबसे पहले कब मनाया गया था? तो सबसे पहले मनाया गया था 1991 में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी थीम, तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस की इस बार की थीम थी celebrating older human rights champions. क्या थी? Celebrating older human rights champions इस बार की थीम थी, जो कि 1 अक्टूबर को मनाया गया। अच्छा, इस दिवस को मनाता कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस को मनाता है यूएन, यानी कि यूनाइटेड नेशन, जिसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में। और अध्यक्ष कौन है? एंटोनियो गुटेरस। और इसी यूनाइटेड नेशन के द्वारा पिछले ही साल यानी कि 2018 में नरेंद्र मोदी जी और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन, इन दोनों को ही चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महिला खिलाड़ी ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में 100 मीटर रेस में चौथा गोल्ड मेडल जीता है? और चौथा गोल्ड मेडल जीतने वाली महिला बन गई है फ्रेजर प्राइस। और यह किस कंट्री से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है जमैका से। अच्छा, जमैका से आप लोगों को क्या याद आता है? एक बहुत ही फेमस रनर है, धावक है, नाम क्या है? Usain Bolt.
जो कि बिजली की तरह दौड़ते हैं, और उसेन बोल्ट भी बिलोंग करते हैं जमैका से। जमैका की बात आई है तो यहाँ की कैपिटल क्या है? जमैका की कैपिटल है किंगस्टन और करेंसी क्या है? जमैकियन डॉलर। तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अमेरिकी फैशन रिटेलर कंपनी ने स्वयं को दिवालिया घोषित किया है? दिवालिया यानी कि बैंकरप्ट घोषित किया है और यह घोषित किया है फॉरएवर 21 ने। फॉरएवर 21 जो कि अमेरिका फैशन रिटेलर कंपनी है, जिसकी स्थापना हुई थी 16 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? कैलिफोर्निया, अमेरिका में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। इसके सीईओ कौन है? तो वोन चांग है फॉरएवर 21 के सीईओ, और इसी ने अपने आप को बैंकरप्ट घोषित कर दिया है। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो नए उप प्रमुख बन गए हैं एच एस अरोड़ा और प्रमुख कौन बने हैं? आर के एस भदौरिया। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में S A F F under eighteen football championship यह किस देश ने जीती है? इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और मैं आपको बता दूं, कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि Online Study Point की तरफ से आप लोगों को 250 प्लस करंट अफेयर यानी कि सितंबर माह के 250 प्लस करंट अफेयर की एक मास्टर PDF प्रोवाइड कराई जानी है, जिसमें सेम उसी फॉर्मेट में डेटा अवेलेबल रहेगा आप लोगों को जिस फॉर्मेट में आप लोगों को क्लास में पढ़ाया जाता है। तो यह PDF आप लोगों को 3 अक्टूबर या 4 अक्टूबर तक मॉर्निंग करंट अफेयर की क्लास में अवेलेबल हो जाएगी, इसलिए परेशान बिल्कुल मत होइएगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.